Hello friends, welcome back to my channel तो आज मोँ लेखे आई हूँ मामा अरथ का उप्टन फेस मास्ट उप्टन फेस मास्क जो वैसे भी मामा अरथ के प्रोड़क्त almost निच्रल इंडियेंस को फोते कोई भी केमिकल्स नहीं होते कोई भी सलफेड, कोई भी पैराबिन्ष स्कुछ प्रोड़क्स उसके अंदर केमीकल नहीं होटे कोई भी कलर भी नहीं होता है उसके लिए ओध के प्रोडक्स पहुत अच्छे आते हैं स्कालो इसका उप्टन फेस मास्क मैंने मंगवा था मैंने ये नाइका से पचेज किया था तो मैंने सुच ज़स आपकी साथ इसक यहां उन्हें किसवें यूज़ करना है कौण कोंसे इंडर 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 आते हैं वे सब्कुछ यहां उन्हें उसकी प्राइज मेंचन किया है उसकी डेट-पैडिस्ट यहां कि सब्टेबर 2019 से अक्टोमबर 2021 तक आप यूज़ कर सकती हूं फिर यहां उनने लिखा है कि इसकी प्राइज यहां लिखा है 4.99 की है लेकिन मैंने नायका से पर्चेश किया तो उस ताइम मुझे अच्छे से दिल में आ गया थे मैं सायर में इसकी स्क्रें डाल हूँ यह भी तो यहां कुछ 10% आपको आप मेलते हैं फिर यहां उन्होंने लिखा है कि इसकी कॉंटेट ही 100 ml है और इनर पैकेज हम देखते हैं तो मामाएड के कुछ बाइट कलर की इस टाइप के कंटेनर में आता है इस टाइप की नॉर्मल वैसी पैकेजिन है यहां भी सिम उन्होंने में मैंसन किया है नो पेरामिज, नो क्रिटिकल, डर्मी पावडर, मामा, इस टाइप का स्पून आता है जो हमें अच्छी तरह से हाइजनिक से यह स्पून की तरह हमें एपलाई कर सकते हैं पर सब्स हो तो प्रस की तरह भी यूज़ कर सकते हैं तो अंदर से कुछ इस होती हो उस टाइप का इसका कलर है देख सकते हो उसकी फ्रैंड्स स्मेल आयरुवेदिक जैसे हाती है उस तरह की उसकी स्मेल है सचमुष फ्रैंड्स उसकी स्मेल आयरुवेदिक में किस तरह जी आयरुवेदिक के जो प्रोड़क होते हैं उसमें कैस तरह की स्मेल होती है उ काफे से टर्मिक पावडर तो यलो बडल देती है तो इसके जो क्रीम की कॉंटिटी है बहुत बड़ी क्रीम की वैसे भी मामायद की प्रोडक में कॉंटिटी ज्यादा होती इस तरह कि आप देख सकते हूं इसका जो मुलते की मिठ्टी है उस टाइब की इस तरह कि हम पैक अपले कर दो कि आसे स्मूध से एक लेयर बन जाता है उस टाइब कर देख सते हो स्मूध से एक लेयर बन जाता है आप देख सकते हो मुलते की मिठ्टी की तरह जग रहा है अच्छा से उसकी क्रीम है क्रीमी पन थोड़ा सा है तो स्मूध वाला है तो फ्रे झाल झाल जाता है तो जाता है दो जब भी किया था जब ही मैंने अपले किया था वह उप्टन मांस तो मुझे बाद एक्तम सा ड्राइपन हो जाता है फिर ऊसके बाद रिमोर किया था उसके इसकी स्मेल तो बहुत ऐर्वेदिक जैसी थी तो वैसे मुझे लगा कि जैसे मैं अयर्वेदिक सोप में बैठी हूँ और पूरी जगह से इस तरह से इसकी स्मेल आ रहे थी क्योंकि नेच्रल इंग्रिदेंस तो वैसा तो रहेगा और उस्चेन को जो डैट ब्लैक काली तब जो संटेन लग जाता है का अगतब्य होती है मारे कभी को स्कीन में तो उसको अच्छी तरह से वह दम सा लाइट पन और ब्राइट पन दी रखेगी फ्रेंट्स कुमें कंटिनूस को यूज करके तो मेरा डिजर्ट बहुत उसका आएगा क्योंसे भी वैसे भी मामायर्थ की प्रोड़क्स 100% निचरल होते हैं तो मुझे इसके लिए मेरे स्कीन के लिए जरूर रिजर्ट आएगा मैं कंटिनूस को यूज करने वाली हूँ फ्रेंट्स वैसे तो मैं कफी टाइम से यूज करूए इसके मैं थोड़ा सा मुझे स्कीन के उपर फरक लगा इसले मैं आप के साथ शेयर किया फ्रेंट्स वीडियो तो फ्रेंट्स मेरा वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्प हो रहो अच्छा रहो तो सब्सक्राइब कर दिना मेरी चैनल को लाइक करना कमेंट जरूर करना फ्रेंट्स का आपको कैसा लगा यह प्रोड़क्स का रिव्यू और अप अपने फ्रेंड्स अपने फेमिली को हमाई चनल को सेर करते रेना तो मिलती जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, बाइ!